एक गाँव में बहुत पुराना पीपल का पेड़ था। गाँव में चर्चा हो रही थी कि पुराने पीपल के पेड़ के नीचे कोई मत जाना, वहाँ पर बहुत भयानक भूतनी रहती है। जंगल की तरफ़ एक औरत को जाते हुए देखता है शिवा। शिवा बोलता है, तुम कहाँ जा रही हो? बोलती है, मैं पीपल के पेड़ की तरफ़ जा रही हूँ, क्योंकि वो भूतनी है उधर। क्यों? फिर वो औरत पीपल की भूतनी के पास चली जाती है और कहती है कि मेरी समस्या का हल करो, मेरी सास तो बहुत ख़राब है, मैं क्या करूँ? भूतनी उसके फिर दो टुकड़े कर देती है। शिवा उसको औरत को मारते हुए देख रहा था छुप के। शिवा फिर दौड़ के वीर के पास जाता है। वीर तुम चलो। वीर और इमली वहाँ पर खेल रहे होते हैं और उधर शिवा पहुँचता है। शिवा शिवा वहाँ पर पहुँच जाता है और वीर से कहता है, वीर तुम तुम चलो, पीपल की भूतनी आ चुकी है और लोगों को मार। वीर इमली और शिवा से कहता है कि कि तुम इधर ही रहो और मैं भूतनी को मार के आता हूँ। वीर वहाँ पर आ जाता है और चुड़ैल से कहता है कि कि तुम लोगों को क्यों मार रही हो? चुड़ैल चुड़ैल उसको देखकर हंसने लगती है और कहती है कि तू मेरा छोटा सा बच्चा क्या करे? वीर उसको मार देता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए सब्सक्राइब करें।